जैहिन दोस्तों दोस्तों आप लोग कैसे हैं उमीध है बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी तैयारी कर रहे होंगे तो चलिए फ्रेंड आज के लेक्चर में हम जन्नल अवेजनेस के टाप 10 कोस्टन डिसस करेंगे जो आपके आने वाले सभी अग्दामों के पॉइंट अबी से बहुत ही इंपॉर्टन लेक्चर है तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखते हैं कोस्टन नमबर फस्ट इसको आप लोग इस्टार लगा लीजिएगा क्योंकि ये बार बार पूछा जा रहा है कोस्टन क्या है किस वर्स महत्मा गाधी भारत वापस लोटे थे तो किस वर्स महत्मा गाधी भारत वापस लोटे थे आपको बताना है 1918 में 1915 में 1925 में या 1909 में तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B 1915 में ठीक है friends यानि 9 जनुरी 1915 को दचिड अफरीका से भारत वापस आए उसके बाद पूछ सकता है कि ये कब गए थे तो 1892 इसवी में दचिड अफरीका के एक व्यापारी दादा अग्दुल्ला के मुकदमे की पैरवी हेत गादी जी दचिड अफरीका गए थे उसके बाद गादी जी यहाँ पे असायोग आंदोलन एक अगस्प 1920 को सुरू कर दिया था अब पूछ लेगा कि गादी जी की मिरित कब हुई थी तो 30 जनवरी 1948 को दिल्ली के विडला भवन में प्रातना शभा में जाते हुए नाठू राम गौट से ने इनकी हत्या कर दी थी कोस्चन नमबर दो किसी राज के मुख मंतरी को कौन निउक्त करता है तो बताईए कौन निउक्त करता है तो उस राज का राजपाल ठीक है यानि राज के राजपाल निउक्त करते हैं मुख मंतरी की ठीक है फ्रेंट्स आप देखेगा इसके कुछ बेसिक पॉइंट से जो की आपको पता रहना चाहिए तो ध्यान दिजेगा अनुछेद 174 के अमसार मुख मंतरी की निउक्ती राजपाल करेगा ठीक है फ्रेंट्स उसके बाद दिखिये राजपाल राज का क्या होता है तो ये सम्मयधानिक प्रमुख होता है और मुख मंत्री क्या होता है? तो ये मुख मंत्री राज की कारपालिका का वास्तविक परधान होता है तो ये दो points आप लुग नोट कर लीजेगा और मुख मंत्री कब चुना जाता है? जब friends संसदिय विवस्था में राजपाल बहुमत दल के नेता को मुख मंतरी चुनता है यानि जो बहुमत दल का नेता होता है उसे ही राजपाल मुख मंतरी चुनता है ठीक है friends अब ये question solve करिए विस्ट का सबसे विस्तरित लिखित सम्मिधान किस देश का है भारत, अमेरिका, पाकिस्तान, अस्ट्रेलिया तो इसका सही answer हो जाएगा option A भारत का है ठीक है friends अब पूछ सकता है कि भारत का निर्माण ठीक है कितने समय लगे थे तो 2 वर्स 11 माँ 18 दिन लगे थे ठीक है उसके बाद friends पूछ सकता है कितने अदिवेशन हुए थे तो 12 अदिवेशन हुए थे ठीक है friends तो ये कुछ points है उसके बाद पूछ सकता है कि अंतिम बैठक कब हुई थी तो इसको भी note कर लिजिएगा 24 जनवरी 1950 को हुआ था अंतिम बैठक अदिवेशन की चलिए और तो basic points आपको पता ही है चलिए बगला question इसको solve करिए किस मुगल समराट ने हुमायो को पुरास्त किया तथा दिल्ली पर अधिकार करके स्वेशन अपना राजवन अस्थाबित किया तो कौन सा समराट है आपको बताना है वो भी मुगल समराट है तो इसका सही answer हो जाएगा option A सेरसा सूरी ठीक है friends सेरसा सूरी ने हुमायो को पुरास्त किया था तथा दिल्ली पर अधिकार करके स्वेशन अपना राजवन अस्थाबित किया सेरसा सूरी ने उत्तर भारत में शूर वन्स के उसके बाद 22 माई 1545 को कलिंजर पर आक्रमर के समय तोफा खाना फट जाने से सेरसा की मिरित्त हो गई अब पूछ सकता है कि सेरसा की मिरित्त कब हुई थी किस कारण हुई थी तो friends 22 माई 1545 को ठीक है कलिंजर पर आक्रमर करते इस समय तो खाना फट जाने से सेव साकी मिरत्ती हुई ठीक है फ्रेंट्स तु चलिए अगला कोस्चन चलिए इसको سौल करिए खागोल फिंन जिसमें अपना प्रकास यो उस्मा नहीं होता उन्हीं क्या कहा जाता है आपको आंसर देना है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा इसका आंसर वो भी असली है आपको पता है गरह हो जाएगा ठीक है जैसे पिर्थिवी हमारी गरह है इसका क्या कहते है इसका ना कोई परकास होता है स्वय का और ना कोई स्वय का उस्मा है ठीक है लेकिन इसके अंदर पिर्थिवी के अंदर उसमा पाया जाता है यह ध्यान दिजिएगा उसमा रहता है क्योंकि अंदर से पिर्थिवी कुछ गरम है कितनी गरम है आपको बताना है किस परकिरिया से जल पत्ती से जलवास्ट के रूप में निकलती है तो किस परकिरिया से निकलती है आपको बताना है तो इसका सही आंसर क्या होगा friends इसका सही आंसर हो जाएगा option A. वादपो सर्जन ठीक है वादपो सर्जन परकिरिया से जल पत्ती से जलवाज के रूप में निकलती है शरीर में सबसे छोटी रक्त वाई का एक है कौन सी है आपको बताना है केसिका, धमनी, वेना, कावा, नस तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A केसिका है ठीक है फ्रेंट अब ये question solve करिए निमलिखित में से किस खेल में नेट का उपियोग करने की आवसकता नहीं है तो किस खेल में नेट का उपियोग करने की आवसकता नहीं है आपको बताना है टेनिस में, टेबल टेनिस में, बैट मिन्टल में, या गोल्फ में तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्या इसका सही आंसर हो जाएगा option D गोल्फ में चलिए काफी लोगों ने आंसर सही दिया थैंक्यू थैंक्यू निमलिखित में से कौन सी निते कला अन्य दिये गए से भिन्ध है आपको बताना है कुझी पूरी भांगडा कतक भरतनाट्यम तो इसका सही आंसर क्या होगा फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा आपसन भी भांगडा ठीक है फ्रेंड्स आप देखिएगा भांगडा नित कला अन्य दिये गए से भिन्ध है भांगडा पंजाब की नित सैली है यह पुर्ष परधान नित है यह पुर्ष के द्वारा है आम तोर पर यह कब मनाया जाता है तो यह नित बैसाकी परवपर किया जाता है ठीक है फ्रेंड्स तो चलिए अगला कोस्चन जो की बहुत इंपॉर्टन कोस्चन है और इस वीडियो का लास्ट कोस्चन निमलिखित में से कौन भारत तथा चीन के मद एक अंतराश्टी सीमा है तो कौन सी है अंतराश्टी सीमा आपको बताना है तो इसका सही आंसर किया होगा friends इसका सही आंसर हो जाएगा option C मैं एक मोहन रेखा ठीक है friends अब पूछ सकता है की ये जो डूरंड रेखा है ये किसके किसके भी चिस्तित है तो ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के भी चिस्तित है अब यहाँ पे red cliff तो red है यानि रेट का मदलब खत्रा तो खत्रा हमारा किस देश से है पाकिस्तान से है पाकिस्तान से रहता है क्योंकि पाकिस्तान अपना हमेशा ही उट पड़ाम काम करता रहता है तो इसलिए रेट किलीफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच इस्तित है समझ गया आप लोग तो कैसा लगा ये लिक्चर नीचे हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में भी सेयर करिएगा अभी तक आप लोगों ने चैनल को सस्काइब नहीं किया तो चैनल को सस्काइब कर लिजिएगा बेल आइकन को प्रेस कर देंगे तो वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंग बन्ने मात्रम थैंक्यू स्टुडैन